हेलो प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं अमित आपका स्वागत करता हूं LearnoHub में, जहां आप पढ़ सकते हैं Maths, एसएसटी, Science जैसे सब्जेक्ट, वो भी एकदम फ्री में एट LearnoHub.com। LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्या देखने वाले हैं आज NCERT exercise 3.4 के क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। चलिए चलिए बच्चे देखिए बच्चे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा आ चुका है। क्या बोला गया इसमें? Solve the following pair of linear equations by the elimination method. देखिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बच्चे फर्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या दिया गया है? The solve the following pair of linear equations, okay, with the भाई एलिमिनेशन मेथड की बात कर रहा है और सब्स्टिट्यूशन मेथड की बात कर रहा है बच्चों। सब्स्टिट्यूशन मेथड बच्चे हम देख चुके हैं और एलिमिनेशन जैसे बच्चे नाम से ही पता चल रहा है, किसी को एलिमिनेट करना, किसी को देखिए एलिमिनेशन का मतलब बच्चे किसी को हटा देना या मतलब उसको एलिमिनेट कर देना, ठीक है, काट देना, हटा देना, ठीक है जी। चलो सब्स्टिट्यूशन हम लोग देख ही चुके हैं। चलिए जी, तो सबसे पहले किससे किया जाए? एलिमिनेशन से कर लेते हैं, ठीक है जी। एलिमिनेशन में बच्चे ऐसा होता है, दो इक्वेशंस को कंपेयर करके आपस में या तो एक्स को रिमूव कर देते हैं, ठीक है, एडिशन या सब्ट्रैक्शन के थ्रू, या फिर वाई को, ठीक है जी। दोनों में से किसी भी एक टर्म को रिमूव करना होता है। अब कैसे करते हैं आओ देखते हैं। तो इधर दो पार्टीशन कर लिए जाए, हाँ जी, तो एक तरफ तो बच्चे सब्स्टिट्यूशन आ जाएगा, इस तरफ लिख लेते हैं बच्चा एलिमिनेशन। क्या ठीक है? हाँ जी एकदम ठीक है। चलो जी, अब बच्चा इक्वेशन देखिए क्या दी गई है। ओके, इसे मान लेते हैं बच्चों इक्वेशन फर्स्ट, इसे मान लेते हैं इक्वेशन सेकंड, मान ली। अब देखिए इसमें कोई भी दो टर्म सम, जैसे कि एक्स वाई है, इसमें भी एक्स वाई दी गई है, तो एक्स एक्स को बराबर कर लीजिए या वाई वाई को बराबर कर लीजिए। कैसे करेंगे? मल्टीप्लिकेशन डिवीजन जैसे भी कर सकते हैं कर लीजिए। अब जैसे कि अगर हम मान के चले कि एक्स और एक्स इनमें हमको बराबर करनी है, क्या करना पड़ेगा उसके लिए? इक्वेशन फर्स्ट को हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। On multiply equation first by two both side, बच्चे बोथ साइड भी करनी है, ठीक है ना, ठीक है जी। देखिए बोथ साइड मल्टीप्लिकेशन करने से बच्चे ये क्या बन जाएगा, टू एक्स प्लस में two y is equal to ten. क्या ये इक्वेशन थर्ड बन गई? अब देखिए अब हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर सकते हैं बच्चों। क्या, किस किस को? अब देखिए दोनों टर्म्स हमारे पास में आ चुकी हैं। अब अगर हम इन दोनों को कि भाई इक्वेशन थर्ड को माइनस कर देते हैं, दोनों का मतलब डिफरेंस निकाल देते हैं, दोनों को माइनस करवा दीजिए, ठीक है। अब देखिए इक्वेशन थर्ड क्या है हमारी, two x plus two y is equal to ten. आपको यहां पर लिखना होगा कि on subtracting equation two एंड थर्ड, ओके ठीक है जी, चलो आ जाओ बच्चे। थर्ड इक्वेशन हम लिख चुके हैं, अब सेकंड लिख लीजिए। सेकंड क्या दी गई है, माइनस का थ्री वाई है और इज इक्वल टू फोर देगा। सब्ट्रैक्टिंग करेंगे बच्चे, ये कैंसिल हो जाएगा, जब यहाँ प्लस बन जाएगा ये, क्योंकि सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ प्लस का साइन लगा देते हैं, तो फाइव वाई आ जाएगा। क्या बच्चे यहाँ पर फाइव वाई आ चुका है, माइनस करेंगे यहाँ कितना आ जाएगा मेरे बच्चों, क्या ये आ जाएगा हमारा सिक्स, क्या सिक्स आ जाएगा क्या? हाँ जी, चलिए सिक्स आ गया। तो y की वैल्यू कितनी आ गई बच्चा लोग, y की वैल्यू आ चुकी है सिक्स अपॉन में फाइव, दैट इज कितना आ गया ये फाइव वन जब फाइव वन पॉइंट, ठीक है जी। चलो अब इस y की वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में पुट कर दी, किसमें पुट करेंगे, या तो इसमें कर लो या इक्वेशन फर्स्ट में कर लो, सेकंड में कर लो, किसी में भी कर लो, ठीक है बच्चा। पुट इन इक्वेशन फर्स्ट, चलिए फर्स्ट में कर लेते हैं। अब बच्चे फर्स्ट क्या दी गई थी इक्वेशन हमारी, सिक्स एक्स माइनस में y is equal to five, five minus में वन पॉइंट टू है ये, और उसके बाद में बच्चों क्या हो जाएगा, जल्दी बता दो मुझे, ये कितना आ जाएगा, क्या आ, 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 फोर थ्री पॉइंट एट आ जाएगा बच्चों। क्या मेरी बात ठीक है बच्चों? बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल ठीक। तो चलिए अब सब्स्टिट्यूशन देख लेते हैं बच्चों। सब्स्टिट्यूशन में देखिए इक्वेशन फर्स्ट कौन सी है हमारी, वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कीजिए, इसको इक्वेशन ए मान लेते हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पर इक्वेशन सेकंड क्या है हमारी, टू एक्स माइनस का three y is equal to four. इस x की जगह ये वैल्यू रखनी पड़ेगी, हाँ जी रखनी पड़ेगी। चलो फटाफट से रख देते हैं बच्चों। फाइव माइनस वाई टेन माइनस का टू वाई इज माइनस का three y is equal to four. क्या ये है, ये आ जाएगा बच्चे माइनस का फाइव वाई, ठीक है। उधर जाके कितना हो जाएगा ये जल्दी बता दो मुझे, माइनस का टेन हो गया, हाँ जी बिल्कुल हो चुका है। चलिए बच्चे माइनस का five y is equal to ये कितना बचा, माइनस का सिक्स बचा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, हाँ जी, y is equal to six upon five, same वही वाली वैल्यू आ रही है जो हमारी इसमें आई थी, सेम आ रही है ना, हाँ जी। बच्चे कर तो किसी से भी लीजिए, सेम ही आना हो तो ठीक है। क्या वन पॉइंट टू इसको लिख सकते हैं, चाहे तो आप इसको ऐसा भी छोड़ सकते हैं बच्चे, सिक्स अपॉन फाइव भी आप इसको यहाँ पर छोड़ सकते हैं, ठीक है बच्चों। वाई की वैल्यू आ चुकी है वन पॉइंट फाइव, अब इसको पुट करवा दीजिए यहाँ पे, पुट इन इक्वेशन ए, इस इक्वेशन में पुट करवाएंगे तो x इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, five minus one point two, same वही चीज़ आ जाएगी बच्चों, थ्री पॉइंट एट हमारा आ जाता। क्या किसी मेरे प्यारे बच्चे को इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत? दोनों मेथड से बच्चे हम करके देख चुके हैं, ठीक है जी। एलिमिनेशन मेथड थोड़ा सा नया है, उसको भी आप एक बार अच्छे से देख लेना कैसे करते हैं। कोई भी दो टर्म को, ठीक है जी, या तो एक्स को या वाई को एक दूसरे को बराबर कर लेना, कैसे भी बराबर कीजिए, ठीक है जी, और उसको या तो ऐड करवा दीजिए या सब्ट्रैक्ट करवा दीजिए, तो वहां से एक टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी, दूसरे की वैल्यू खुद ब खुद आ जाएगी, ठीक है जी। चलो तो इसी के साथ बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन आ चुका है। तो चलिए अगेन वही चीज पार्टीशन कर लिया बच्चे, इस तरफ जो है सब्स्टिट्यूशन लिख लेंगे।
इधर करने जा रहे हैं बच्चों एलिमिनेशन। चलिए अब देखिए दो इक्वेशन हमको दे रखी है बच्चों, इसमें कॉमन किसको बना सकते हैं? देखिए दोनों को बना सकते हैं वैसे तो, पर सबसे इजी रहेगा कि इसको जो है ना y वाली जो टर्म है इसको कॉमन कर लें, ठीक है जी। इसे क्या करते हैं, इक्वेशन सेकंड मान ले, इसे मान लेते हैं बच्चों इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है। अब देखिए क्या लिखेंगे, on multiply both side by two in equation second. Second equation के अंदर बोथ साइड मल्टीप्लाई किसकी करनी है, टू की करनी है, तो क्या बन जाएगा आओ देखते हैं। टू एक्स माइनस का टू वाई और ये क्या ये इक्वेशन थी, मल्टीप्लाई करवा दी भाई इसकी, ठीक है बच्चा लोग, ये क्या बन गया फोर एक्स माइनस का फोर वाई और इज इक्वल टू फोर। क्या ऐसा ही बनेगा क्या? हाँ जी बिल्कुल बन जाएगा। इसको मान लेते हैं बच्चों इक्वेशन नंबर थर्ड, ठीक है जी। चलो अब क्या करते हैं बच्चों, ऑन एडिंग, एडिंग करवाएगा, हाँ एडिंग करवा दो, क्योंकि एक टर्म देखो यहाँ पर भी फोर वाई आ रहा है, यहाँ पर भी फोर वाई आ रहा है, यहाँ प्लस का इधर माइनस का, तो ऐड करवा देते हैं, ठीक है जी। अब यहाँ आपको लिखना है कि on adding, on add equation कितना, थर्ड और किसको, इक्वेशन फर्स्ट को, ठीक है जी। थर्ड इक्वेशन कितनी है बच्चा, ऐसा है, और फर्स्ट वाली इक्वेशन क्या दी गई देखो, three x plus four y, three x plus में four y is equal to कितना है ये टेन, ठीक है जी। चलिए ऐड करने पर देखिए एक प्लस की एक माइनस की टर्म कैंसिल आउट हो गई, हाँ जी, ये सेवन एक्स आ जाएगा और ये प्लस होकर कितना आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। तो बच्चे x की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से, टू आ जाएगी क्या, हाँ जी, टू वैल्यू आ गई जी x की। अब देखिए इस x की वैल्यू को कहाँ पर पुट करवा सकते हैं हम बच्चे, किसी भी इक्वेशन में पुट करवा दी। अब सपोज मान के चलते हैं कि पुट इन कौन से में पुट करवाएं, चलिए सेकंड में पुट करवा दे क्या, चलो सेकंड में पुट करवा देते। अब जब यहाँ इस इक्वेशन में बच्चों पुट करवाएंगे इसकी वैल्यू, देखिए चलिए ये फोर है, फोर आ जाएगा माइनस का टू वाई, ये बराबर है बच्चों यहाँ पे, ठीक है जी। चलो माइनस का two y is equal to two minus का फोर, ये कितना हो जाएगा, माइनस का टू हो जाएगा, ठीक है जी। अब माइनस का two y is equal to कितना हो जाएगा, ये माइनस का टू है, ये कट जाएगा, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से, क्या बच्चों y की वैल्यू माइनस वन आ गई, क्या आपको क्लियर हुआ ये चीज़, x की वैल्यू टू आई और y की वैल्यू वन आ गई, ठीक है जी। चलो अब बच्चे सब्स्टिट्यूशन मेथड से देख लेते हैं कैसे कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए सबसे पहले तो बच्चा थ्री एक्स प्लस का फोर वाई और ये कितना दिया हुआ इज इक्वल टू टेन दिया हुआ, इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, यहीं से ही x की वैल्यू निकाल लीजिए, क्या निकलेगी, ये टर्म उधर पहुंच जाएगी, फोर वाई हो जाएगा और अपॉन में ये कितना थ्री हो जाएगा। इक्वेशन इसको ए मान लीजिए, ठीक है जी। चलो आ जाओ, सेकंड इक्वेशन क्या दे रखी है बच्चों, इक्वेशन सेकंड मान लो इसको, ठीक है भाई। चलो अब इसको क्या करवाना है, इसको लिखेंगे कि put in equation second, second equation के अंदर इसकी x की वैल्यू पुट करवा देंगे, ठीक है जी। चलो टू इंटू में x की वैल्यू, x की जगह क्या लिखेंगे बच्चों, टेन माइनस के फोर वाई अपॉन में थ्री, क्या ऐसा ही कुछ आएगा, हाँ जी। अब बच्चे एलसीएम जब लेंगे ना इसका तो ये कितना हो जाएगा, टू की तो मल्टीप्लाई अंदर करवा दीजिए, ठीक है बच्चों। चलो अंदर मल्टीप्लाई करवा के देंगे, ये ट्वेंटी आ जाएगा, माइनस का एट वाई आ जाएगा। हाँ जी बच्चे, ये इधर जब एलसीएम लेंगे तो ये सिक्स वाई हो जाएगा और जब ये फाइनली उस तरफ जाएगा तो ये इधर सिक्स हो जाएगा, ठीक है बच्चों। चलिए एट वाई और माइनस का सिक्स वाई, एट और सिक्स कितना, फोर्टीन, वो भी माइनस का आएगा, ठीक है जी, क्योंकि दोनों ही साइन माइनस के हैं। फोर्टीन वाई सिक्स माइनस का ट्वेंटी माइनस का फोर्टीन वाई, और ये कितना हो जाता है, माइनस का फोर्टीन ही होगा अगेन, तो वाई की वैल्यू कितनी आई, वन आई। क्या मेरे बच्चों वाई की वैल्यू यहाँ भी वन आ रही थी? हाँ जी बिल्कुल आ रही थी। चलिए बहुत बढ़िया। अब बच्चे इस y की वैल्यू को पुट करवा दीजिए कहाँ पर, इक्वेशन ए के अंदर, पुट इन इक्वेशन ए, ठीक है जी। ए के अंदर बच्चे जब पुट करवाएंगे तो टेन माइनस फोर वाई होगा अपॉन में थ्री होगा, क्या ऐसा ही होगा? हाँ जी। अब बच्चे ten minus four into one upon में थ्री, टेन माइनस फोर अपॉन में थ्री, और ये फाइनली कितना बन जाएगा जल्दी बताओ, टेन में से फोर जाके सिक्स बचेगा और सिक्स थ्री और ये टू, तो बच्चे x की वैल्यू टू। क्या x और y की वैल्यू दोनों बराबर आ रही है? हाँ जी बिल्कुल बराबर आ रही है। तो बच्चे ये क्वेश्चन भी हमारा समाप्त होता है, अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए चलिए बच्चों देखिए स्टार्ट करते हैं अपना अगला क्वेश्चन। देखिए इधर सब्सटीट्यूशन, यहाँ है बच्चों एलिमिनेशन, ठीक है जी। चलिए बच्चा आ, ये तो मान लेते हैं इसको हमेशा की तरह इक्वेशन वन और इसको मान लेते हैं बच्चों हमेशा की तरह इक्वेशन टू। क्या मेरी बात ठीक है, समझ में आई सभी को? एलिमिनेशन ओके, इसे बच्चों थोड़ा सा आ, क्या बोलते हैं इसको, रीअरेंज कर लेते हैं, ठीक है जी। चलिए देखिए इक्वेशन फर्स्ट है और इक्वेशन सेकंड है। बच्चे इसको अभी इक्वेशन सेकंड आप मत मानिए क्योंकि थोड़ा सा इसको रीअरेंज कर लेते हैं, ठीक है जी। इसको रीअरेंज करके तब हम इसको लिखेंगे। चलिए इसे हम लिख सकते हैं नाइन एक्स माइनस का two y is equal to seven, three x minus के five y is equal to four. अब इनको मान लीजिए equation first and equation second, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। देखिए अब इसमें अगर हम थ्री की मल्टीप्लाई करें तो हम x की जो टर्म है ना बच्चे, इनको हम बराबर लेके आ सकते हैं, ठीक है जी। चलो तो अभी आप ये लिख लीजिए कि ऑन मल्टीप्लाइंग मल्टीप्लाई बाई कितना, three in equation first, equation first के अंदर थ्री से मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा, देखिए नाइन एक्स, अरे भाई ये मल्टीप्लाई कर दो ना इसकी, ये लो नाइन एक्स आ जाएगा माइनस का फिफ्टीन वाई और इज इक्वल टू कितना, ये ट्वेल्व आ जाएगा क्या? हाँ जी बिल्कुल आ जाएगा। चलो अब बच्चे चलिए ये जो है इक्वेशन हमारी थर्ड हो गई, ठीक है। क्या किसी कोई दिक्कत है? नहीं है जी। अब एक काम करते हैं बच्चों, ऑन सब्ट्रैक्टिंग अगर हम देखें सब्ट्रैक्ट करने पर किस किस को, इक्वेशन नंबर थर्ड को और सेकंड को आपस में सब्ट्रैक्ट करवाते हैं। चलो नाइन एक्स माइनस के fifteen y is equal to twelve. अब बच्चे क्या करवाना है, नाइन एक्स है और ये कितना है माइनस का टू वाई है और सेवन है।
बच्चे सब्ट्रैक्ट करवाएंगे, ये नाइन एक्स वाली टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी। हाँ जी, अब देखिए इसको सब्ट्रैक्ट करवाएंगे साइन चेंज हो जाएगा, प्लस का बन जाएगा, ये माइनस का फिफ्टीन है और प्लस का टू है, कितना बन जाएगा, माइनस का बच्चे थर्टीन बन जाएगा, थर्टीन वाई। ठीक है मेरी बात? हाँ जी, ये माइनस है, ट्वेल्व में से बच्चा फाइव ये सेवन जाएंगे, ठीक है, ट्वेल्व में से सेवन जाके कितना फाइव बचेगा, तो बच्चा ये वाई इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, फाइव अपॉन में थर्टीन। ठीक है जी बच्चे, y की वैल्यू आ चुकी है माइनस के फाइव अपॉन में थर्टीन। क्या यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है? नहीं है जी। चलो अब इसको पुट करवा देते हैं इन इक्वेशन किसमें, जल्दी बोलो कौन सी में करवाएं। चलिए इक्वेशन टू के अंदर देख लें क्या, चलिए इक्वेशन सेकंड के अंदर अगर इसको पुट करवा के देखते हैं बच्चों y की वैल्यू, चलिए y की जगह क्या लिखना पड़ेगा, माइनस का फाइव अपॉन में फिफ्टीन, सॉरी थर्टीन है बच्चों, फिफ्टीन नहीं थर्टीन है। चलिए कितना है, सेवन है, हाँ जी, ये टर्म पूरी उधर जाके प्लस हो जाएगी, सेवन प्लस में कितना, आ, प्लस नहीं बच्चे माइनस ही हो गई है, क्योंकि इधर ये पूरा का पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस आके बच्चे ये हो जाएगी टेन और ये थर्टीन, ठीक है जी, और जी ये कितना हो जाएगा तुम्हारा माइनस का टेन अपॉन में थर्टीन। तो x की वैल्यू कितनी आई बच्चों, देखिए अब कितना है ये, एट्टी वन है और जी ये नाइन इधर आ जाएगा और ये थर्टीन है, तो जी नाइन नाइन जा, तो ये x is equal to nine upon में कितनी आई, थर्टीन आ गई। क्या ठीक है बच्चों, ये आ गई हमारी नाइन अपॉन में थर्टीन। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, तो फिर सब्सटीट्यूशन वाले से कर लेते हैं बच्चों। चलो आ जाओ, देखिए इक्वेशन फर्स्ट क्या दी हुई है, थ्री एक्स माइनस का five y is equal to four, ये इक्वेशन फर्स्ट है हमारी, और इक्वेशन सेकंड क्या है बच्चों, बच्चे साथ के साथ यहीं पे निकाल लेते हैं। देखो x is equal to four plus में फाइव वाई अपॉन में थ्री, इसे इक्वेशन ए मान लिया, मान लिया जी। चलिए nine x two y plus में सेवन, ऐसा ही है कुछ, हाँ जी ठीक है जी। चलो आ जाओ, अब इसके बाद में आ, क्या करें, इसे इक्वेशन सेकंड मान लीजिए, सेकंड मान लीजिए इक्वेशन, हाँ जी। अब एक काम करते हैं बच्चों, इसको जो है पुट करवा देते हैं सेकंड के अंदर, पुट इन इक्वेशन सेकंड, ठीक है जी। चलिए x की वैल्यू बच्चे यहाँ पर पुट करेंगे तो नाइन इंटू में क्या हो जाएगा, फोर, बच्चे x की जगह पुट करवा देते हैं फोर प्लस में फाइव वाई, ठीक है जी, और अपॉन में कितना ये थ्री है, माइनस का two y is equal to बच्चे सेवन। क्या ठीक है बच्चों, हाँ जी। अब देखिए इस क्या इसको इससे काट सकते हैं, हाँ जी, थ्री टाइम्स ये कट रहा है तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करवाएंगे ट्वेल्व आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा फिफ्टीन और ये कितना है टू वाई है और ये सेवन है। क्या किसी बच्चे को दिक्कत है यहाँ तक? नहीं होनी चाहिए। चलिए आ जाओ बच्चे, इसको सोल्व करेंगे कितना आ जाएगा, थर्टीन वाई आ जाएगा ये, हाँ जी आ जाएगा। ट्वेल्व उस तरफ जाके माइनस का हो जाएगा ट्वेल्व, शाबाश। y is equal to कितना आया, माइनस का फाइव अपॉन में बच्चे थर्टीन। क्या किसी बच्चे को दिक्कत है? y की वैल्यू क्या हमारी माइनस का फाइव अपॉन थर्टीन आ चुकी है? हाँ जी बिल्कुल आ चुकी है। यहाँ पर कितनी आई थी बच्चे, सेम वैल्यू हमारी आ रही थी। चलो अब इसको बच्चे पुट करवा देते हैं इक्वेशन फर्स्ट के अंदर।
फर्स्ट नहीं बच्चे, वैसे फर्स्ट में पुट करवा सकते हैं पर इसी में पुट कर दीजिए ए के अंदर। Put in equation A, A के अंदर बच्चे जब पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फोर प्लस में फाइव माइनस फाइव अपॉन में थर्टीन अपॉन में कितना है ये थ्री है। चलिए बहुत अच्छे। अब देखिए बच्चों क्या हो जाएगा, देखिए ऊपर ऊपर का जब ये एलसीएम लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, चलिए ये 52 हो गया और जी ये माइनस का हो जाएगा बच्चे फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव और ये थर्टीन बच्चों नीचे आ जाएगा, थर्टी नाइन हो जाएगा, ये थर्टीन जो है ना नीचे आ गया, थर्टीन थ्री ज़ा। अब बच्चे इसको माइनस करवा लीजिए, ट्वेल्व में से फाइव जाकर कितने बचेंगे बच्चों, सेवन बचेंगे, फोर में से टू जाकर ये ट्वेंटी टू, ठीक है, नाइन, ये है नाइन ज़ा और ये वन ज़ा और थ्री ज़ा। बच्चे x की वैल्यू आ गई है नाइन अपॉन में थर्टीन, ठीक है जी। देखिए बच्चों x और y की दोनों ही जगह वैल्यूज हमारी सेम आ रही है। उम्मीद है बच्चे आपको क्लियर हो गया होगा। तो इसी के साथ बच्चे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए चलिए बच्चों देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है हमारे सामने। चलिए देखिए अगर आप इन इक्वेशंस को अगर थोड़ा सा सोल्व कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वैसे ऐसे भी सोल्व हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, बट इनको एक यूनिफॉर्म तरीके से अगर आप लिख लेंगे तो आपको सोल्व करने में ईजी रहेगा। सेम वही चीज़ एलिमिनेशन इधर कर लेंगे और जी सब्सटीट्यूशन का जो है इधर कर लेंगे, ठीक है बच्चों। चलिए अब देखिए अगर हम इसका एलसीएम लेंगे, यहाँ पर एलसीएम लेने से बच्चों ये बन जाएगा आपका यहाँ पे थ्री एक्स प्लस में क्या बनेगा फोर वाई और इधर ये माइनस का सिक्स बन जाएगा, ठीक है जी। इक्वेशन फर्स्ट हो गई है हमारी, ठीक है बच्चा। चलो अब जब इसका जो है बच्चे हम एलसीएम लेंगे तो थ्री इधर आके ये थ्री एक्स बन जाएगा, माइनस का वाई एज इट इज़ रहेगा, उधर जाके ये नाइन बन जाएगा। क्या ठीक है मेरी बात? हाँ जी। इक्वेशन सेकंड। अभी देखिए इस तरफ भी थ्री एक्स, यहाँ पर भी थ्री एक्स, दोनों टर्म हमको कॉमन मिल रही है, सेम मिल रही है। इसका मतलब हम इसमें क्या लगा सकते हैं बच्चे, सब्ट्रैक्शन लगा सकते हैं, ठीक है जी। चलो on subtracting equation second and first, दोनों को आपस में जो है सब्ट्रैक्ट करवाना है, ठीक है जी। चलो तो बच्चा थ्री एक्स माइनस का y is equal to nine, ठीक है जी। थ्री एक्स प्लस का four y is equal to minus six, क्या ऐसा ही कुछ है? साइन चेंज होगा, क्या ये टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी मेरे बच्चों? हाँ जी बिल्कुल हो जाएगी। अब देखिए साइन चेंज हुआ, ये माइनस का हो जाएगा चार और एक पाँच, माइनस का फाइव वाई। साइन चेंज हुआ प्लस का हो जाएगा बच्चे ये फिफ्टीन, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का थ्री आ जाएगी। अब इस y की वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में आप पुट करके देख सकते हैं। ना लेट्स से हम पुट कर लेते हैं इक्वेशन सेकंड के अंदर, पुट इन इक्वेशन सेकंड।
minus y is equal to nine. Three x minus का ये थ्री है तो ये प्लस का हो जाएगा यहाँ पर, हाँ जी बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है जी। अब ये क्या है, थ्री इज इक्वल टू, अब ये थ्री उस तरफ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, हाँ जी, नाइन माइनस थ्री जाके सिक्स हो जाएगा। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, टू आ गई, वाई की वैल्यू माइनस थ्री, एक्स की वैल्यू टू। अब बच्चे यही जो है सब्स्टिट्यूशन से करके देखते हैं। इक्वेशन क्या थी बच्चों हमारे पास में, थ्री एक्स प्लस में four y is equal to minus का सिक्स। इक्वेशन नंबर फर्स्ट इसको मान लेते हैं और बच्चे इसी में ही यहाँ पर वो कर लेते हैं इसकी एक्स की वैल्यू। चलो एक्स की वैल्यू निकालेंगे बच्चों, माइनस का सिक्स है प्लस माइनस का फोर वाई हो जाएगा और अपॉन में ये थ्री हो जाएगा। इक्वेशन नंबर इसको ए मान लेते हैं, ठीक है जी। सेकंड इक्वेशन क्या दी हुई है, थ्री एक्स है माइनस का वाई है इज इक्वल टू नाइन। ये इक्वेशन हमारी सेकंड दी हुई है, क्या ठीक है मेरे बच्चों? हाँ जी। अब इस पूरे को जो है बच्चों पुट करवा देते हैं कहाँ पे, पुट इन इक्वेशन सेकंड। बच्चे सेकंड में जब इसको पुट करवाएंगे, चलिए एक्स की वैल्यू को इसमें पुट करवाना है, चलो करवा दो, आ जाओ। माइनस का सिक्स माइनस का फोर वाई अपॉन में ये थ्री है बच्चे, थ्री से थ्री कैंसिल आउट होगा, हाँ जी बिल्कुल हो जाएगा। माइनस का y is equal to nine. बच्चे माइनस का सिक्स उधर जाके प्लस का सिक्स हो जाएगा, ये माइनस का फोर वाई है, ये माइनस का वाई है, क्या ऐसा कुछ आएगा? हाँ जी आएगा। इसको बच्चे माइनस और माइनस प्लस करवा दीजिए, फाइव वाई और ये कितना नौ और छः पंद्रह। चलिए वाई की वैल्यू बच्चे क्या माइनस का थ्री आ रही है, हाँ जी। अब इसको बच्चे पुट करवा देंगे, पुट इन इक्वेशन ए, ए के अंदर बच्चे पुट करवाएंगे इसको, वाई की वैल्यू कितनी है, माइनस का थ्री है, अपॉन में कितना थ्री, शाबाश। माइनस का सिक्स ये प्लस का कितना हो जाएगा बच्चे, ट्वेल्व हो जाएगा, चार तीन बारह, माइनस और माइनस प्लस और अपॉन में कितना है थ्री है, ये सिक्स बचेगा और ये टू टू आ चुका है हमारा। दोनों तरफ बच्चे आप देख सकते हैं वैल्यूज जो है बराबर आई हैं। चलिए इसी के साथ बच्चे ये क्वेश्चन हमारा समाप्त होता है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपना अगले क्वेश्चन। देखिए क्या दिया गया है, if we add one numerator, numerator में वन ऐड कर देना, सब्ट्रैक्ट कर देना वन फ्रॉम द डिनोमिनेटर, ठीक है जी। The, uh, fraction reduces to to one, ठीक है जी। फ्रैक्शन जो बनेगी बच्चों वो वन बन जाएगी हमारी, ठीक है जी, वन के बराबर बन जाएगी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। और इसमें किससे सोल्व करना है, केवल एलिमिनेशन मेथड का इसमें इस्तेमाल करना है, ठीक है जी। आई होप अभी तक आप लोग एलिमिनेशन मेथड से अवेयर हो चुके होंगे। चलिए अगर नहीं हुए तो बच्चों कोई बात नहीं, हम करवा देंगे। चलिए मेरे साथ साथ क्वेश्चंस करते जाइए। चलो देखिए बच्चों न्यूमरेटर डिनोमिनेटर हमको नहीं पता तो मानने पड़ेंगे सबसे पहले तो, और क्या माने, एक्स और वाई माने या ए और बी माने? चलो एक्स और वाई मान लेते हैं। Let numerator is X मान सकते हैं, हाँ जी बिल्कुल। अब जी डिनोमिनेटर कितना मान सकते हैं, y मान लिया y। अब जी उसमें क्या बोल रहा है वो, x अपॉन में y, x में क्या करवाया देखो, we add one to the numerator, भैया न्यूमरेटर के अंदर तो बच्चा उसने वन को ऐड करवा दिया, ठीक है चलो, और सब्ट्रैक्ट वन करवा रहा है डिनोमिनेटर में से, तो फ्रैक्शन क्या बन जाती है जल्दी बताओ, वन रिड्यूसेस टू वन, ठीक है जी, घट कर वो वन रह जाती है। Y क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे इसकी, तो y ये माइनस का इधर आ जाएगा और ये उधर चला जाएगा माइनस का टू, ये इक्वेशन हमारी फर्स्ट बन जाती है यहाँ पर, ठीक है बच्चों। चलो अब उसके बाद में वो क्या बोल रहा है, it becomes one by two, जो फ्रैक्शन है हमारी वो क्या बन जाती है, वन बाई टू के बराबर बन जाती है। कब, if we only add one to the denominator, केवल डिनोमिनेटर में एक ऐड करना है। चलो जी एक ऐड करवा दो और बराबर में कितना लिख दो, वन अपॉन में टू। अब ये फ्रैक्शन हमारी कितनी बन चुकी है, वन अपॉन में टू बन चुकी है, शाबाश बच्चे। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करवाएंगे टू एक्स हो जाएगा और ये वाई प्लस में वन, क्या ऐसा ही होगा? हाँ जी बिल्कुल होगा। अब देखिए बच्चा two x minus y is equal to one, क्या इसको ऐसा लिख सकते हैं? चलिए बहुत अच्छी बात है, यहाँ पर भी माइनस वन है, इधर भी माइनस वन है, तो बच्चे इक्वेशन को बच्चे सब्ट्रैक्ट करवा देंगे, subtract equation second and first, ठीक है जी। चलो इक्वेशन सेकंड क्या दी हुई है, टू एक्स माइनस का y is equal to one दे रखा है और जी इधर दिया हुआ है x माइनस का y बराबर में माइनस का टू, ठीक है बच्चों। चलिए माइनस करवाएंगे तो दो में से एक जाके एक बचेगा, साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ पर माइनस करेंगे तो ये पूरा टर्म कैंसिल आउट हो गया, हो गया जी। साइन चेंज हो जाएगा थ्री, तो बच्चे x की वैल्यू तो आ गई हमारे पास में थ्री। अब इसको जो है पुट करवा देना, पुट इन किसमें पुट करवाएं चलो बताओ, फर्स्ट में पुट करवा दे क्या? चलिए फर्स्ट में पुट करवा देते हैं बच्चों। इसमें पुट करवाएंगे बच्चों तो x की जगह तो आ जाएगा यहाँ पे थ्री, थ्री जो है प्लस का है, उधर जाके कैसा हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, हाँ जी माइनस का हो गया, हाँ जी। चलो माइनस का y is equal to minus का फाइव, माइनस से माइनस बच्चा कैंसिल आउट हो गया, चलिए बहुत बढ़िया, y is equal to five, x की वैल्यू थ्री आ गई, y की वैल्यू फाइव आ गई। चलिए बहुत अच्छे, इसी के साथ ये क्वेश्चन समाप्त होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए बच्चों अपना अगला क्वेश्चन आ चुका है। Five years ago Noori was, Noori सबसे पहला नाम दिया गया, नूरी वाज, वाज यानी कि थी, थ्राइस तीन गुना थी, as old as Sonu, Sonu के तीन गुना थी, ठीक है जी। दस साल बाद बोल दिया नूरी विल बी, सबसे पहले तो भैया नूरी और सोनू दो नाम हमको पता चल चुके हैं। चलिए तो उसकी प्रेजेंट एज मान लेते हैं, नूरी की जो प्रेजेंट एज है एक्स मान ली, ठीक है जी। सोनू की भी ऐसे ही एज माननी पड़ेगी हमको, क्या वाई मान सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल मान सकते हैं। सबसे पहले बच्चों उसने क्या बताया जल्दी बता दो मुझे। फर्स्ट में बता रहा कि five years ago, present age x है नूरी की, तो फाइव ईयर्स अगो पाँच साल पहले क्या वो एक्स माइनस फाइव की रही होगी? नूरी वाज थ्राइस, जो भी पाँच साल पहले नूरी की एज थी वो क्या थी, तीन गुना थी, पर किसके तीन गुना थी, as old as Sonu. Sonu की एज भी क्या पाँच साल पहले क्या y माइनस फाइव रही होगी? ठीक है, स्टेटमेंट समझ में आई। चलो अब इसमें कुछ बचा ही नहीं बच्चे, x माइनस का फाइव और ये कितना है थ्री वाई है माइनस का फिफ्टीन, x माइनस का थ्री वाई है माइनस का फिफ्टीन प्लस का five, x minus three y is equal to minus का टेन। फर्स्ट इक्वेशन हमारी बन चुकी है बच्चों। सेकंड में देख लेते हैं क्या है कि Noori will be twice. Noori देखिए टेन ईयर लेटर, दस साल बाद की बात कर रहा है बच्चों। नूरी की एज क्या मान रखी है, एक्स मान रखी है। दस साल बाद क्या उसमें प्रेजेंट एज में अगर दस जोड़ दे तो उसकी दस साल बाद की वैल्यू हमको पता चल जाएगी उसकी एज की। चलिए इतना हो गया, वो कितनी हो जाएगी, विल बी ट्वाइस, दो गुना हो जाएगी। पर दो गुना किसके मेरे बच्चों, old as Sonu, as old as Sonu. तो क्या सोनू भी तो दस साल बाद दस साल बड़ा ही हो जाएगा ना, तो y इज इक्वल ये y प्लस में बटे y प्लस में टेन। ठीक है जी। चलो how old are Noori and Sonu, कितने ओल्ड के मतलब कि, कितने ईयर ओल्ड है फिलहाल, प्रेजेंट एज है यानी कि उनकी वो। ठीक है जी, चलो इसे सोल्व कर लेते हैं। x प्लस में टेन, टू वाई और ये ट्वेंटी हो जाएगा। x इज ये माइनस का इधर आके टू वाई और ये इधर इक्वेशन सेकंड। इसमें कौन सी टर्म कॉमन है, x, तो इसको सब्ट्रैक्ट करवा दो equation first and equation second, cancel out, minus y बचेगा, इसको ये माइनस का twenty, y is equal to आ चुका है हमारे पास में ट्वेंटी। अब इसको पुट करवा देना है, कहाँ पर पुट करवा दीजिए इसको, इन सेकंड, सेकंड में इसमें पुट करवा दीजिए y की वैल्यू। चलिए ये कितना है, फोर्टी हो जाएगा, फोर्टी उधर आके कितना हो जाएगा बच्चों, प्लस का हो जाएगा क्योंकि माइनस का था ये फोर्टी। चलिए x is equal to fifty, x की एज तो आ गई फिफ्टी और बच्चा y की एज कितनी आ गई है जल्दी बता दो मुझे। Y की एज बच्चे आ चुकी है ट्वेंटी। क्या मेरी बात आपको समझ में आई? हाँ जी बिल्कुल आ गई होगी। तो चलिए बच्चों ये क्वेश्चन समाप्त हो चुका है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए बच्चों अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं, देखते हैं क्या बोल रहा है। The sum of the digits of a two digit number. भैया कोई भी टू डिजिट का हमको नंबर दे रखा है, उसका जो सम है ना, उनके डिजिट्स का जो सम है वो क्या है, नाइन है। ठीक है जी। तो बच्चे मान लेते हैं कि जो वो नंबर दिया है टू डिजिट कोई भी नंबर दे रखा है तो उसके वंस प्लेस पर यानी कि हाँ यूनिट प्लेस पर क्या दिया हुआ है, देखिए मान लेते हैं कि यूनिट प्लेस पर जो है x है और बच्चे टेंस प्लेस पर क्या दिया हुआ है, टेंस प्लेस पर कितना है, y है। तो क्या वो नंबर कुछ ऐसा बनेगा, नंबर वाई एक्स ऐसा ही तो बनेगा कि नहीं बनेगा? हाँ जी। तो सबसे पहले तो फर्स्ट इक्वेशन देख लेते हैं बच्चों, क्या है कि इनके नंबर को अगर हम जोड़ दें, x और y को अगर जोड़े तो कितना आता है, वो नाइन आ जाता है। इक्वेशन नंबर फर्स्ट हमारी आ। उसके बाद में आ जाओ, also nine times of this number. अगर बच्चे इस y को, जैसे कि कोई भी नंबर है, मान लेते हैं कि टू और थ्री है, अगर इसको हम प्रॉपर खोल के लिखेंगे तो वो ऐसे तो लिखेंगे ना, ट्वेंटी प्लस में थ्री।
अरे इसी फॉर्म में तो लिखते हैं, जो टेंस वाला प्लेस होता है उसको टेन इंटू में करके लिखते हैं कि नहीं लिखते? चलिए, क्योंकि वो टेंथ प्लेस पर है। देखिए also nine times of this number is twice the number obtained by reversing the order of digits. ठीक है बच्चों, सबसे पहले तो इस नंबर को जब हम खोल के लिखेंगे अभी के लिए, तो ये क्या कुछ ऐसे लिख सकते हैं क्या, टेन वाई प्लस में एक्स लिख सकते हैं कि नहीं? चलिए बहुत बढ़िया। क्या बोला, also nine times of this number, ठीक है जी, इस नंबर का nine times, nine times of this number जो हमने माना हुआ है स्टार्टिंग में, ठीक है जी, nine times of this number is कितना है, ट्वाइस है, twice of the number obtained, एक ऐसा नंबर जो मिलेगा कब, by reversing the order of the digits, in digits का ऑर्डर रिवर्स कर दो, उल्टा कर दीजिए। अब अभी तो था वाई एक्स, अभी क्या बन जाएगा, एक्स वाई। प्रॉपर जब इसे खोल कर लिखेंगे तो क्या लिखा जाएगा, टेन एक्स प्लस में वाई लिखा जाएगा। ये अभी एग्जाम्पल से मैं आपको बता चुका हूं। चलिए तो यहां पर हम लिख सकते हैं टेन एक्स प्लस में वाई, यही बोला हुआ उसने, ठीक है जी। चलो ये कितना हो जाएगा बच्चे, नाइन्टी वाई हो जाएगा ये, अरे होगा कि नहीं, ये नाइन एक्स हो जाएगा, ये ट्वेंटी एक्स हो जाएगा यहाँ पर, और ये कितना हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा। ये इधर आएगा तो माइनस का इलेवन एक्स बचेगा ये और ये करके, ठीक है जी, माइनस का ट्वेंटी हो जाएगा तो माइनस का इलेवन बचेगा बच्चों। नाइन्टी उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, माइनस का नाइन्टी प्लस का टू है तो ये माइनस का एट्टी एट हो जाएगा वाई। माइनस से माइनस कैंसिल आउट, एक्स की वैल्यू आ गई बच्चों एट वाई। इक्वेशन सेकंड इसको हम मान सकते हैं, ठीक है जी। अब बच्चे एक काम कर लेते हैं, आ, वैसे तो इसको सीधा इसकी वैल्यू भी इसमें पुट कर सकते हैं अपन, तो चलिए इसकी वैल्यू भी पुट कर देते हैं। Put in equation first, first में पुट करेंगे बच्चों तो ये एट वाई हो जाएगा, ये nine y is equal to nine, y की वैल्यू आ गई बच्चों वन, क्या आ चुकी है, हाँ जी। अब इसको बच्चे पुट कर दीजिए, put in equation second. Equation second में जब पुट करेंगे तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एट आ जाएगी, ठीक है जी। चलिए इसी के साथ बच्चे बहुत बेहतरीन तरीके से ये क्वेश्चन भी हमारा खत्म हो जाता है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए बच्चों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ चुका है। Meena went to a bank to withdraw rupee two thousand. देखिए वो दो हज़ार रुपये लेने के लिए बैंक में गई थी। She asked the cashier to give rupee fifty notes and hundred notes, ठीक है जी। चलो बहुत बढ़िया, ओके। मीना गो ट्वेंटी फाइव, देखिए टोटल उसको कितने नोट मिले वहां से, ट्वेंटी फाइव नोट्स उसको मिले। चलिए बहुत बढ़िया। और बच्चा find how many notes of rupee fifty and hundred she received, ठीक है जी। देखिए एक चीज़ हमको यहाँ पर क्लियर ये हो गई कि दो नोट्स के बारे में बात चल रही है, एक तो पचास रुपये का नोट है और एक सौ रुपये का नोट है। तो सबसे पहले इसको मान लेते हैं भैया।
ठीक है जी, मान लेते हैं कि उसको टोटल जो नोट मिले, देखिए टोटल उसको कितने पैसे मिले हैं, दो हज़ार रुपये मिले उसको, ठीक है जी। टोटल एक चीज़ वो ये बता रहा है कि नंबर ऑफ नोट्स कितने हैं, देखिए एक तो पचास रुपये का नोट है और सौ रुपये के हैं, ठीक है जी। तो नंबर ऑफ नोट्स जो उसको मिले होंगे फिफ्टी रुपीज़ के, फिफ्टी रुपीज़ के मान लेते हैं कि एक्स मिले होंगे उसको, और हंड्रेड रुपीज़ वाले कितने मिले होंगे बच्चा, इसको मान लेते हैं वाई, ठीक है जी। टोटल नोट्स कितने मिले, यानी कि एक्स और वाई मिलाकर उसको मिले टोटल पच्चीस नोट। इक्वेशन फर्स्ट मान लीजिए इसको, ठीक है जी। चलो उसके बाद में बच्चा वो क्या कह रहा है कि देखिए टोटल उसने कितने पैसे लिए वहां से, दो हज़ार रुपये लिए, और किस फॉर्म में लिए बच्चा, एक तो पचास रुपए के नोट की फॉर्म में लिए और एक सौ रुपए के नोट की फॉर्म में लिए, ठीक है जी। चलो तो मान लेते हैं कि पचास रुपए के उसने एक्स नोट लिए, हमको नहीं पता कितने हैं, तभी तो एक्स माना है हमने। चलिए सौ रुपए के कितने लिए हमको नहीं पता, तभी हमने वाई माना है। इन दोनों के कुछ तो एक्स लिए, कुछ उसने वाई लिए, टोटल मिला के उसने लिए टू थाउजेंड, ठीक है जी। इसको सोल्व कर लेंगे तो बच्चा इसको थोड़ा सा मतलब फिफ्टी कॉमन निकाल लीजिएगा, यहाँ से प्लस में ये टू आ जाएगा इधर, और ये कितना बन जाएगा फोर फोर्टी, ये बच्चे फोर्टी बन जाएगा, कैंसिल आउट, ठीक है जी। चलिए ये क्वेश्चन सेकंड और ये फर्स्ट। अब देखिए एक काम हम ये कर सकते हैं कि इनको जो है सब्ट्रैक्ट करवा दीजिए, subtract equation first and two. बच्चे सब्ट्रैक्ट करवाने पर x plus y is equal to twenty five और ये x प्लस में two y is equal to forty, ठीक है मेरे बच्चों। सब्ट्रैक्ट करवाएंगे ये माइनस हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा टर्म, माइनस का y बचेगा और ये कितना बच जाएगा, माइनस का फिफ्टीन बचेगा, ठीक है मेरे बच्चों। चलिए फिफ्टीन बचा जी, हाँ जी बिल्कुल बचा, माइनस से माइनस कैंसिल, y की वैल्यू आ गई जी फिफ्टीन, ठीक है जी। फिफ्टीन यहाँ पर वैल्यू बड़े इजीली हमारी आ चुकी है। चलो जी अब इसको या तो टू में पुट करवा दो या फर्स्ट में, किसी में पुट करवा दीजिए। पुट इन हम करवा रहे हैं जी इसमें फर्स्ट के अंदर, ठीक है जी। चलो आ जाओ, फर्स्ट क्या है हमारी, आ, ये है x plus y is equal to twenty five. चलिए इसकी जगह फिफ्टीन पुट किया, क्या टेन बचा हमारे पास में, हाँ जी टेन बचा बिल्कुल। तो देखा बच्चों बड़े इजीली हम लोग फाइंड आउट कर चुके हैं, y की वैल्यू फिफ्टीन है और x की वैल्यू टेन है। टोटल कितने थे, पंद्रह और दस कितने होते हैं, टोटल पच्चीस होते हैं, ट्वेंटी फाइव होते हैं। चलिए तो y को क्या माना था हमने, ये हंड्रेड रुपीज़ के नोट थे, ठीक है जी। तो पंद्रह सौ तो ये हो गए और ये कितने हो गए बाकी, ये पाँच सौ। चलो तो इसी के साथ बच्चों ये क्वेश्चन हमारा समाप्त होता है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए बच्चों अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं मेरा बच्चा। चलिए, a lending library has a fixed charge, ठीक है जी, लाइब्रेरी की बात कर रहा है और उसमें फिक्स्ड चार्ज, ऐसा वो टैक्सी वाला क्वेश्चन भी आया था ना फिक्स्ड चार्ज वाला, वैसा ही कुछ कुछ ये है। Fixed charge for the first three days, देखिए पहले तीन दिन के लिए तो उसका फिक्स्ड चार्ज है, ठीक है जी। एंड एन एडिशनल चार्ज, कुछ एडिशनल चार्ज भी है ईच डे देयर आफ्टर।
तीन दिन के बाद में, ठीक है जी, तीन दिन के बाद में कुछ उसको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो ईच डे का चार्ज है उसका वो, ठीक है जी। अब सरिता पेड कितने, ट्वेंटी सेवन रुपीज़ पे किए उसने फॉर अ बुक, एक बुक के लिए फॉर सेवन डेज। देखिए सेवन डेज के लिए कितने पे किए उसने, ट्वेंटी सेवन रुपीज़। क्या ठीक है मेरी बात? हाँ जी। वेल शुशी, शुशी ने जो पेड किए बच्चा ट्वेंटी वन रुपीज़ पे, पेड किए उसने फाइव डेज के लिए। तो बच्चे फाइव डेज के लिए उसने कितने पेड किए जल्दी से बता दो मुझे, ट्वेंटी वन रुपीज़ पेड किए। चलिए बहुत बढ़िया। Find the fix charge and the charge for each extra day. Fix charge तो हमको पता है कि तीन दिन का है, चलो अभी देख लेते हैं। तो बच्चा लेट करना है फिक्स चार्ज, देखिए फिक्स चार्ज को एक्स मान लेते हैं और जी charge per day, per day कितना चार्ज करेगा वो वाई है, ठीक है जी। चलो देखिए टोटल डे कितना है, सेवन है। फिक्स चार्ज हमने कितना मान रखा है, एक्स माना हुआ है, ठीक है जी। चलो चलिए बहुत बढ़िया। तो एक्स तो हो गया हमारा फिक्स चार्ज, जो कि कितने दिन के लिए, तीन दिन के लिए है। टोटल दिन फर्स्ट जो स्टेटमेंट थी उसमें क्या बताया गया, सात दिन, सात में से तीन दिन तो निकाल दो फिक्स वाले, ठीक है जी। आगे के कितने दिन बचे, चार दिन बचे कि नहीं बचे, तीन और चार सात, चार दिन बचे। चार दिन का जो चार्ज लगेगा वो पर डे के हिसाब से लगेगा और पर डे का हमने मान रखा है वाई। टोटल उसको कितना पे करना पड़ा है फर्स्ट सिनेरियो के अंदर, ट्वेंटी सेवन। क्या मेरी बात ठीक है? हाँ जी। फर्स्ट इक्वेशन इसको मान लिया। सेकंड में क्या बताया गया, फिक्स चार्ज तो रहेगा ही रहेगा। फिक्स चार्ज कितने दिन के लिए, तीन दिन के लिए है। सेकंड केस में उसने क्या बताया कि भाई पाँच दिन के लिए उसने बुक उधार ली वहां से, ठीक है जी। पाँच में से तीन दिन निकाल दो, बचे कितने, दो दिन बचे। फिक्स चार्ज तो हो गया ये एक्स, जो ईच डे पर जो चार्ज लगेगा वो कितने दिन का लगेगा, दो दिन का। दो दिन उसने ऊपर, और फिक्स चार्ज और ईच डे का मिलाकर उसने क्या दिया, ट्वेंटी वन रुपीज़ दिए। इक्वेशन सेकंड मान लीजिए। यहाँ पर भी एक्स की क्वांटिटी है, उधर भी है, तो दोनों को क्या करते हैं, माइनस करवा देते हैं। फर्स्ट को माइनस करवा दिया सेकंड से माइनस, ठीक है जी। ये टर्म तो हमारी पूरी कैंसिल आउट हो जाएगी। अब जब इसको माइनस करेंगे तो ये बच जाएगा टू वाई, इसको माइनस यहाँ पे करवाएंगे तो ये कितना बचेगा बच्चा, सिक्स बच जाएगा। Y is equal to आ गया बच्चा थ्री, ठीक है जी। Y की वैल्यू हमारी थ्री आ चुकी है, बहुत बढ़िया। अब इसको जो है पुट करवा दीजिए यहाँ पर, put in second equation. Second में जब इसको पुट करवाएंगे y की वैल्यू को, y की वैल्यू कितनी है, थ्री है, ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन माइनस का सिक्स कितना आया बच्चे, कितना आया जल्दी बताओ, ट्वेंटी वन माइनस का सिक्स, फिफ्टीन आ गया क्या? तो बच्चा फिक्स चार्ज तो था हमारा फिफ्टीन, ईच डे का हमारा चार्ज आया कितना, अरे बोलो भाई, ये थ्री आया कि नहीं आया? हाँ जी। अब देखिए फर्स्ट वाले केस में वो क्या बता रहा था, टोटल सात दिन के लिए फर्स्ट थ्री डेज का जो कि फिक्स था वो तो फिफ्टीन हमारा आ ही गया। बच्चे कितने ऊपर के जल्दी बताओ, चार दिन बचे कि नहीं बचे? एक दिन का हमारा कितना है, थ्री है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, पंद्रह और बारह क्या सत्ताईस होता है? क्या सत्ताईस रुपये उसने सात दिन के पे किए थे? हाँ जी किए थे। इसका मतलब ये हमारा क्वेश्चन हो चुका है बच्चे। ये एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चन हमने देख लिए हैं। आई होप ये सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। अगर समझ में नहीं आए बच्चे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। तो चलिए बच्चों, इसी के साथ हम बच्चे ये वीडियो खत्म करते हैं। तो चलिए बच्चों, आज की वीडियो के हम सभी क्वेश्चंस बच्चा देख चुके हैं। कोई डाउट रह गया हो, कोई सजेशन हो आपका, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा और आगे से बेटर करने का प्रयास रहेगा हमारा। और तो इसी के साथ बच्चे ये वीडियो का यहाँ पर समापन करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।